हेलो गाइज, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने एफसीसी ऑफिशियल के यूट्यूब चैनल पर। तो गाइज, कबड्डी का मैच होने वाला है यूपी योद्धा और पुनेरी पलटन के बीच में। इसके बारे में हम आपसे बात करने वाले हैं कि कौन सा प्लेयर आपके लिए जीएल के लिए बेस्ट है, कौन सा मिनी जीएल के लिए, कौन सा एसएल के लिए बेस्ट है। तो गाइज वीडियो में बने रहें, वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना ताकि आप जीएल विन करने से चूक न जाएं। तो गाइज अभी तक आपने हमारा FCC official YouTube channel subscribe नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको कोई भी वीडियो इस चैनल पर डालूँ तो आप मिस ना कर पाएँ। तो गाइज हम बात करें अगर टेलीग्राम चैनल की, तो guys final team Telegram channel पर मिलती है और टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप फटाफट वहां पर ज्वाइन हो सकते हैं। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, एक लाइक मुझे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन देने के लिए प्रेरित करेगा। तो गाइज हम बात कर रहे हैं यहाँ पर जो यूपी योद्धा और पुनेरी पलटन का जो मुकाबला होना होने वाला है, इकतीस घंटे इक्कीस घंटे बचे हुए हैं मैच स्टार्ट होने में। तो गाइज हम सीधे अब चलते हैं यूपी का जो पिछला मुकाबला हुआ था और पुनेरी पलटन का जो पिछला मुकाबला हुआ था उसके ऊपर देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर ने क्या परफॉर्मेंस दिया था उस मुकाबले में, किस प्लेयर ने कितने पॉइंट कवर किए थे जिससे gl team आसानी से बन जाए। तो गाइज बने रहें वीडियो के शुरू से लेकर एंड तक, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो गाइज अब हम चलते हैं यूपी योद्धा का एक बार पिछला जो मैच हुआ है उसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो गाइज पिछला मुकाबला हुआ था यूपी योद्धा का हरियाणा स्टीलर्स के साथ, जिसमें हरियाणा स्टीलर्स जीतकर मुकाबला <clears throat> एक पॉइंट ऊपर चली गई थी। तो यहाँ पर हम बात करें पॉइंट टेबल की, तो यहाँ पर श्रीकांत जाधव सात रेड के साथ तीन बोनस पॉइंट यहाँ पर लिए थे और दस टोटल पॉइंट लिए थे। अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पर दिया था। प्रदीप नरवाल ने चार रेड के साथ दो बोनस छः टोटल पॉइंट यहाँ पर लिए थे। मोहम्मद ने तीन रेड के साथ एक टैकल पॉइंट, एक बोनस और पाँच टोटल पॉइंट यहाँ पर कवर किए थे। और शुभम कुमार ने चार टैकल पॉइंट लिए थे और नितेश दो टैकल पॉइंट, दो सुमित ने और अंकित ने एक बोनस पॉइंट और साहिल ने एक बोनस पॉइंट। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर शुभम ने चार टैकल पॉइंट लिए थे और श्रीकांत ने सात रेड के साथ दस पॉइंट कवर किए थे। तो गाइज यहाँ से आपको gl team बनाने में मदद मिलेगी। तो अब हम बात करें पुनेरी पलटन के प्लेयरों के परफॉर्मेंस की एक बार और बात कर लेते हैं, फिर हम ड्रीम इलेवन में चल। तो गाइज यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर पुनेरी पलटन का जो पिछला मुकाबला हुआ था 24 जनवरी को दबंग दिल्ली के साथ, इसमें पुनेरी पलटन ने जीत हासिल की थी। तो गाइज यहाँ से हम मोहित गोयत की बात करें, यहाँ पर आठ रेड के साथ एक टैकल पॉइंट और यहाँ पर एक बोनस पॉइंट, दस पॉइंट यहाँ पर कवर किए हैं। असलम की बात करें, यहाँ पर पाँच रेड के साथ यहाँ पर तीन बोनस पॉइंट यहाँ पर कवर किए हैं। नितिन तोमर की बात करें, चार रेड दो टैकल छः पॉइंट यहाँ पर। सोमवीर ने यहाँ पर छः टैकल पॉइंट कवर किए थे। अभिनेश ने तीन टैकल पॉइंट और साकेत सावंत ने एक टैकल पॉइंट। करमबीर ने यहाँ पर जीरो पॉइंट थे करमबीर के। तो गाइज अब हम सीधे चलते हैं ड्रीम इलेवन पे और देखते हैं जो आज की हमारी टीम बनने वाली है। बिल्कुल आपके सामने टीम बनाऊंगा मैं, क्योंकि डेली विन हो रही है जीएल में, यहाँ पर अच्छी खासी रैंक भी आ रही है। और गाइज आप भी अगर वीडियो को पूरा देखते हैं तो आप भी अच्छा खासा विन करके जाएंगे। तो बने रहें वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक। अब चलते हैं हम सीधे ड्रीम इलेवन में। तो गाइज यहाँ से हमने पहली जो हमारी gl team होने वाली है यहाँ से बिल्कुल आपके सामने यहाँ पर बना चुके हैं। यहाँ पर कैप्टन हम एम गोएट को लेकर चलते हैं और वो इस कैप्टन यहाँ पर नीतीश कुमार को यहाँ से लेकर चलते हैं। और आपके लिए बेस्ट पिक सोमवीर भी होने वाले हैं और यहाँ से ए इनमिंदर भी यहाँ से आप वॉइस कैप्टनसी या कैप्टनसी ट्राई कर सकते हैं। तो गाइज अब हम चलते हैं सीधे जो हमारी दूसरी gl team यहाँ पर बनने वाली है। यहाँ से प्रदीप नरवाल भी आपको खेलने को मिलेगा और एस गिल भी शायद यहाँ पर खेलने को मिलेगा। तो गाइज यहाँ से हम इनमिंदर को यहाँ से हटाकर और यहाँ से हम शायद एस गिल खेलेगा तो यहाँ से हम इसको यहाँ से पिक करेंगे। और यहाँ से तोमर को अगर हटाते हैं तो यहाँ से हम ए नंदराजन को यहाँ से पिक करने वाले हैं। और जो हमारी जो सेकंड टीम यहाँ से बनकर आएगी, यहाँ से हम कैप्टनसी एस गिल को देंगे और वॉइस कैप्टनसी यहाँ पर सोमवीर को देने वाले हैं। या आप कैप्टन वॉइस कैप्टनसी रिवर्स भी कर सकते हैं। तो जो हमारी यहाँ पर दूसरी टीम यहाँ से बनकर आ चुकी है, तो यहाँ से जो हमने जो प्लेयर को मिस कर रखा है, यहाँ से प्रदीप नरवाल को यहाँ से हमने मिस कर रखा है, क्योंकि प्रदीप नरवाल बहुत ही अच्छा रेडर है, यहाँ से अच्छे खासे पॉइंट देकर जाएगा। तो यहाँ से हम नीतीश कुमार को यहाँ से ड्रॉप करते हैं और यहाँ से इनमिंदर को यहाँ से लेकर इस एस तोमर को यहाँ से लेकर चलेंगे। तो यहाँ से हम कैप्टनसी प्रदीप नरवाल को देने वाले हैं और वो इस कैप्टनसी यहाँ से हम इनमिंदर को यहाँ से देंगे। तो गाइज जो हमारी तीसरी टीम यहाँ पर जीएल की बनकर आ चुकी है। अगर आप इनके साथ खेलना चाहते हैं तो आप इनके साथ भी खेल सकते हैं। अब बेस्ट जीएल आपको अच्छा खासा पैसा विन करके जाएगी। तो गाइज यहाँ से कैप्टन वॉइस कैप्टनसी मैंने यहाँ पर आपको दिखा दी है। और मैं आपको बता दूँ जो आपके लिए बेस्ट पिक होने वाले हैं जीएल के लिए, यहाँ से आपके लिए बेस्ट पिक सुमित और यहाँ पर नीतीश कुमार यहाँ पर होने वाले हैं। नंदराजन यहाँ से होने वाले हैं, तैंतीस परसेंट पिक कर रखा है यहाँ पर नंदराजन को, और सुमित को पैंतालीस परसेंट लोगों ने पिक किया है। सोमवीर यहाँ पर मैंने जीएल में ले ले ही लिया है। और यहाँ से आप एक टीम में करमवीर को कैप्टन ज़रूर बनाना, क्योंकि करमवीर को सत्रह परसेंट लोगों ने लिया है। अगर आप यहाँ से कैप्टनसी इसको देते हैं तो यहाँ से आपको अच्छा खासा देख पैसा विन करने का मौका मिल जाएगा। और यहाँ से एस कुमार, शुभम कुमार भी यहाँ से आप पिक कर सकते हैं। मैंने एक, एक टीम में यहाँ पर उसको पिक कर रखा है शुभम कुमार को। और यहाँ से आपके लिए यह चार प्लेयर यहाँ पर खेलने को मिलेंगे और शायद लाइनअप आने के बाद पता चलेगा। तो यहाँ से मैंने एस गिल को भी ले रखा है, प्रदीप नरवाल, एम गोएट और एन तोमर को भी ले रखा है। एन तोमर को आप कैप्टनसी बनाकर चलना है एक मैच में, क्योंकि एन तोमर आपके लिए जीएल के लिए बेस्ट होने वाले हैं। और बाकी प्लेयर यहाँ पर मैंने आपको पिक करके बता दिए हैं। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। कैसे लगी आज की आपको वीडियो? अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।